हेलो फ्रेंद्स कैसे है आप सब आयोब आप सब बहुत अच्छी होंगे और आप लोगों के साथ में इनय घ्लीप लिया थोड़ा अ humour तो रहे गया कि मैने ध्यान नहीं दिया मेरे पास ठाव में आप लोगों साथ में सेयर करती और आप लोग देखिए मारे गाओं का घर जो नया है और जो पुराना है वो भी सम्में दिखाती हूं यहां पर देखें, यहां पर दो कमरे बने यहां पर गायबेस, रहती हैं, यहां पर दो बकनिया आक्षंदर हैं, यहांकि पापा यह वीडियो ले रहे थे, मैं नहीं आत तो पानी अभी नहर में नहीं था हम लोग यह अपरेल में गयते गाउं तब का वीडियो ए तो शेर नहीं वह पाया था तो मैं देख रहे थी एक दिन तो मिली वीडियो तो पढ़ा ही है तो डाल देती हूं आप लोग भी देख लीजिए अमारे गाउं का नजारा कैसा है यह हिएंगि नहारा गारों का की शामने घर जो दिक्राम हा रहा है है सामने यह है नहर के तो देखिए बच्चे भी Ben July कर रहे थे बहुत मस्ती भी कर रहे थे लोग देख रहे हैं कि पापा वीडियो बना रहे हैं यहां पर जा रहे हैं यहां पर सब दिखा रहे थे बच्चों को कि लोग नहीं क्या नहीं तो अभी तुसद बाहर रहने लगे तो कौन है गाप में इतना कोई नहीं है यहां पर जो आप देखें नीचे साइब लेना अधर और जल रहा है दिखाते हैं वहाँ पर देखिए यहाँ सेडी बना हुआ है यहां पर नीचे यहां पर सब पापा जो मेरे रहस्मेंड है लोग सब बच्पन में बहुत क्रिकेट सब खेला करते थे अब देखे कितनी घासे हो गई है बट अभी बहुत जो साम को खेलने वाले आते ही एंई खेलने के लिए और यहां पर पहले तेलग तो बहुत ही खेला करते थे घाउं के बैठें है इस आ पर सब बागीचा है यह रात का टाइं में घर का लिये थी यह देवर्जी अंदर हैं यहां पे मेरे सासुर जी है और यह पंखा चल रहा है यहां पे दोनों पंखे चले हैं यहां पे सासुमा सोई हैं उसमें की तविध भी बहुत खराप थी जब मैं गई ती गाओं देके सोई मैं अंदर हूं देवर्यां बैठें अभी बाहर का सीने जश्ट द्वार का यह देखे हमारे कुवा हमारा और यह चारा काटनी के लिए है और यह सामने जो हमारा पुराना घर है मिट्टी वाला पीछे से तो सब गिर गया आगे का यही बस थोड़ा बच्चा है यह हमारा जो हमने नया बनव बाजु में बड़ी सास सुमा का जगर है वह है यह सब हमारा यह पाइप लगाये थे तो वह पर टाकी लगाये थे ना हम लोग गयते तो काम हुआ था बातरूम के लिए टाकी बिठाये थे तो था अर जो यह लो वाला जो यह देख रहे हैं आप सब बड़ी शास का है बड प्रटी का घर है सब अभी गीर गया है अब इसमें कोई नहीं रहता आगे से थोड़ा सा जो है ठीक ठाक इसी में दर उदर थोड़ा सब अपना समान रखें वाकी पीछे से तो सब गीरी पड़ गया है तो देखिए चल रहे हैं आप लकड़ी उकड़ी रखें बड़े जी का है और यह जश्टिस के बाजो में हमारा हैसरि तो ने ठीक है पता नहीं केसा तो गले में हो रहा है देखिए यहां पर दो कमरे बने हैं गाय भाष इसमें रहती है तीन कमरे है सुरी इसमें गाय भाष रहती है और यहां पे जो छोटा ही जो छोटां खीडला है उसी सवटत का और यह सब दिखा रही है यहां पे सब पॉधे यहां पें न्यती dot पेड़ लगा रखे अभी start कर रहा है कि लगा देंगे तो आगे चलके हमें अच्छा रहेगा तो आम का पेड़ जो में मुंबई से लेके गई थी वो भी लगा हुआ है यह बात्रूम का है जो टाकी लगा उसके लिए नल लगाए थे तो देखिए जो आप छोटा पेड़ देख रहे हैं आम का में मुंबई से लेके गई थी तो लगाए थे वही भी लगाये थे हैं यहां से पूल लेके वाहने तख्या की कमी नहीं नहीं है दिखा रहे है की सरकार के तरफ से बात्रूम बना था है यहां यहां पर हमारा बन चुका है कि दो हुत जा घू कर बना था वो है कि पाधान जी बनवाए थे और वो घर किसी और काई बाजू में ये हमारा देखिए सब पीछे से दिखा रहे हैं कि गिर गया है एक देखती हूं तो मुझे यादे आती हैं जब मेरी साधी हुई थी तो मैं इसी घर में थी बहुत अच्छा लगता था बहुत जगह अंदम बड़ा सा सब बहुत सभी रहते थे साथ में एक साथ बड़ी सास का घर हमारा सब साथ में थे बहुत अच्छा लगता था अभी तो देखिए कैसा हो गया है देखके तो अजीव लगता है बड़ क्या करें सोच रहे गिर जाए तो अच्छे से पूरा करक यहां पर अमरूत के पेड़ हैं बेल हैं और सही जहने कड़ी पत्ता भोस आधि पैड़ लगे हुए हैं देखिए कड़ी पत्ता जैश्रिस के बाजू में हुए हैं तो यह हमारा यह सब इदर पी लगा हुआ है सब जिया लगा देते हैं की और अब हमारा यह बात रूम है सामने जो देख रहे बात्रूम बना हम लोगं पहले बनवा लिया था और यहां सामने से यह हमारा घर दिखता है जो हमने नया बनवाया है तो यह सब यादे ही है तो आप लोगों को कैसा लगा जरूर बताना कमेंट बॉक्स में मिलती है नेक्स्ट व्लॉग में अच्छे से व्लॉग में तब तक के लिए बाए बाए थैंक यू सो मच